जब भी हम reiki healing करते हैं तो हम ये बात भी सुनते हैं कि अपने आप को grounding कीजिए। तो ये समझना ज़रूरी है कि grounding क्या है, उसका बेनिफिट क्या है, हम ये कैसे कर सकते हैं, इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। जब हम reiki healing कर रहे होते हैं तो हम ऊर्जाओं से जुड़ते हैं। ये सब जो भी रेकी करते हैं वो जानते हैं इस चीज़ को कि हम अप-, ये जो वातावरण की सकारात्मक ऊर्जा है, प्राण ऊर्जा है, इससे जुड़ते हैं। और उसके बाद अप-, हमारे शरीर की जो ऊर्जा है, जो हमारे आभा मंडल की ऊर्जा है, जो हमारे ऑरे की ऊर्जा है, उसके साथ हम कनेक्ट करके खुद की हीलिंग करते हैं। तो जितना भी ये काम है पूरा, ये ऊर्जाओं का ही काम है, ये हमें समझ लेना है, ठीक है। तो हमारे अंदर नकारात्मकता भी आती है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उसी को ही हम बैलेंस कर रहे होते हैं। अब क्या है कि ज़मीन के अंदर अपनी एक अलग ही ऊर्जा होती है, बहुत ज़्यादा ऊर्जा होती है, और जो अपने आप में इतनी सक्षम होती है प्राकृतिक ऊर्जा की, आपके अंदर से वो नकारात्मकता स्वतः ही ले ले जितनी उसको लेनी है। ऐसा नहीं है कि आपके अंदर से वो आपकी सकारात्मकता भी ले लेगी, नहीं। आप परेशान हो रहे हैं तो आप खाली ज़मीन पे, मिट्टी पे थोड़ी देर चल के देख लीजिए, फर्श में देख लीजिए, देखिए आपके ऐसे घूमने से भी आपके अंदर का जो स्ट्रेस है वो निकलने लग जाएगा। grounding यही है, अपने आप को ज़मीन से, अर्थ से जोड़ना, ठीक है। नॉर्मली भी अगर आप चाहें, आप ऐसे आराम से कोई गार्डन है आप उसमें घूम सकते हैं। सुबह सुबह बोला जाता है कि आप जैसे बोलते थे सब लोग बड़े बूढ़े कि आप घास में चलिए, ओस पे नंगे पाँव, आप मिट्टी में चल सकते हैं। जो एकदम मिट्टी तो आजकल ज़्यादा वैसे नहीं देखने को मिलती नीचे, लेकिन आप कहीं आपके ऐसे दिखती है आपको जगह, आप वहाँ घूम सकते हैं, वो बहुत अच्छा है। आप कुछ नहीं मिलता, आप अपने घर में नंगे पाँव घूम सकते हैं। grounding ये तो एक सिंपल एक जर्नल सी बात है, ये किसी के लिए भी है, कोई भी जा सकता है, कोई भी चल सकता है। इस तरीके से उसके अंदर की जो नकारात्मकता है ऑटोमेटिक निकल जाएगी, ज़मीन में चली जाएगी और वो ज़मीन से जुड़ा रहेगा। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने आप को ज़मीन से भी जोड़ना, क्योंकि हमें नहीं पता कि हम अपने आप को कैसे संतुलित करें, लेकिन अर्थ को पता है, पृथ्वी को पता है, वो अपने आप ही हमारे अंदर से वो नकारात्मक ऊर्जा निकाल लेती है, बैलेंस कर लेती है। बहुत बेनिफिट होता है नंगे पाँव चलने से। बहुत ज़्यादा सर्दी है, ऐसी जगह आप रहते हैं तो बात दूसरी है, और नॉर्मल तो लोग चल ही सकते हैं। बहुत ज़्यादा सर्दी तो बहुत रेयर टाइम के लिए आती है, थोड़ा टाइम आप छोड़ दीजिए।
उसमें भी धूप आती है थोड़ी देर के लिए, आप देखिए दिन में, तब आप ये चीज़ कर सकते हैं। ये तो एक जर्नल बात हो गई। अब ये हमने समझना है कि हम अगर रेकी कर रहे हैं तो हम अपने आप को कैसे ग्राउंडेड करें। ग्राउंडेड मेडिटेशन भी होती है। आप आराम से रिलैक्स होके, आपको लग रहा है कि नहीं मैं बहुत ज़्यादा अपने आप को नेगेटिव सा फील कर रहा हूँ, कर रही हूँ, कुछ भी आप ऐसा, या आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं मुझे किसी बैलेंस की ज़रूरत है, ये अपने आप ही चीज़ें आपको समझ में आती हैं, महसूस होती है, नहीं आती है, आप कुछ टाइम बात कर सकते हैं। नॉर्मली जब मैं बोलती हूँ मेडिटेशन करें, रेकी करें, तो मैं कहती हूँ कुछ आप चीज़ के ऊपर बैठे हैं, बेड पे बैठे हैं, कहीं भी आप बैठे, कुर्सी में बैठे, आराम से आप रिलैक्स होके कीजिए। लेकिन अगर आपको grounding करनी है तो आप ज़मीन में आराम से बैठ जाइए, रिलैक्स होके आप मेडिटेशन की जैसे मुद्रा होती है उसमें बैठ जाइए। पहले आप अपने ऊपर सिंबल डाल लीजिए रेकी के, ठीक है, जो भी आपको मिले हुए, तीन मिले हैं, तीन डाल लीजिए अपने ऊपर, अपने ऊपर और अपने दोनों हाथों में। उसके बाद आप मेडिटेशन की पोजीशन में आराम से बैठिए, रिलैक्स रहिए और उसके बाद आप अपना, अपने आप को अफर्मेशंस देनी शुरू कर दीजिए कि मैं अपने आप को महसूस कर रहा हूँ, कि मैं महसूस कर रही हूँ कि जो मेरी ऊर्जाएं हैं वो पूरी तरीके से ज़मीन से जुड़ गई है, क्योंकि आप अपने आप को ज़मीन से जोड़ रहे हैं, ज़मीन के अंदर की, पृथ्वी के अंदर की उस ऊर्जा से आप अपने आप को जोड़ रहे हैं। आपको महसूस करना है कि मैं ये जो अंदर की जो मेरी ऊर्जा है, जो ज़मीन की ऊर्जा है, वो दोनों की दोनों जुड़ रही हैं, मैं उनके साथ जुड़ रही हूँ और जो मेरी ऊर्जाएं हैं वो संतुलित हो रही हैं, मेरे चक्र बैलेंस हो रहे हैं, मेरे अंदर की जितनी नेगेटिविटी है, आपको बहुत ज़्यादा देर नहीं करनी है, वो आपको खुद को समझ आ जाएगी। पाँच मिनट दस मिनट आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो चीज़ें आपको अपने आप ही महसूस होती हैं कि आपको क्या करना है। इस तरीके से आप महसूस करके कर सकते हैं कि आपकी जो ऊर्जाएं उसके साथ जुड़ रही हैं और आपकी ऊर्जाएं नीचे तक जुड़ के पूरी पृथ्वी की ऊर्जा के साथ पूरी तरीके से जुड़ गई। इस चीज़ को आप महसूस कीजिए अंदर तक इंटरनली कि आपकी जो ऊर्जा है, जो आपका रूट चक्र है, वो पूरी तरीके से पृथ्वी तत्व से जुड़ रहा है। फिर उसके बाद आप अपने आप को बैलेंस कीजिए, अपने आप को अफर्मेशन दीजिए कि जो भी नेगेटिविटी है वो मेरी उसमें चली जाए, पृथ्वी में चली जाए और मैं बैलेंस हो जाऊँ। और आप थोड़ी देर ऐसे ही बैठे रहिए और फिर जब आपको लगता है कि हाँ मुझे रिलीफ लग रहा है, फिर आप अपने ऊपर, बहुत ज़्यादा नहीं है कि आपको लग रहा है आप मेडिटेशन में बैठ गए, बहुत लंबे टाइम तक नहीं करनी है ये, आपने दस मिनट, ग्यारह मिनट, पंद्रह मिनट बस, बहुत ज़्यादा नहीं कीजिए। मेडिटेट किया, फिर उसके बाद वापस आप अपने ऊपर सिंबल डालिए और अपनी जो शक्ति है, जो हम कहते हैं कि जब भी हम रेकी उसको कंप्लीट करते हैं तो उसकी शक्ति प्रवाहित और चौकुरे की स्थापित और सील, ये तीनों अपने ऊपर कर लीजिए और अपने आप को आप रिलैक्स फील करेंगे और उसके बाद आप अपनी नॉर्मल हीलिंग कर लीजिए, क्योंकि आपने अभी अपनी नेगेटिविटी को निकाला है, ग्राउंडेड कर दिया है, नीचे डाल दिया है। अब वापस अपनी 21 मिनट की आराम से रिलैक्स होके बैठ के, जैसे आप करते हैं कोई चीज़ अपने नीचे रख के या बेड पे कहीं भी जो भी आपको कंफर्टेबल है, अपनी हीलिंग कर लीजिए। वो नेगेटिविटी आपने निकाल ली और अब आपने अपने अंदर रेकी ऊर्जा को स्थापित भी कर लिया, अब आप बैलेंस हो गए। ये आप कुछ कुछ दिनों बाद कर सकते हैं जैसा आपको लगता है। कईयों को ऐसा होता है कि कई बिल्कुल नहीं करते इस चीज़ को, उन्हें लगता ही नहीं है इस चीज़ की। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें आपको इरिटेट कर रही हैं, कुछ चीज़ें आपको कमज़ोर कर रही हैं और आप कहीं ना कहीं अपनी एनर्जीज़ को चेंज भी करना चाहते हैं। देखिए, वातावरण से हम ऊर्जा ले रहे हैं, हम अपनी एनर्जीज़ को परिवर्तित कर रहे हैं, लेकिन हम वातावरण से ही ले रहे हैं, लेकिन हम ज़मीन से नहीं ले रहे। अगर हमारा एनर्जी एक्सचेंज भी होता है जब हम ज़मीन के साथ जुड़ते हैं तो कितनी सारी ऊर्जा है ज़मीन में। अगर आप फ्लैट में रहते हैं, ज़मीन से नहीं जुड़े हुए हैं तो भी कोई बात नहीं, आप अपने घर में अपनी ज़मीन में कर सकते हैं। अल्टीमेटली वो ज़मीन उस ज़मीन के साथ ही जुड़ी हुई है, उसे भी हम पृथ्वी तत्व में ही लेंगे। लेकिन ज़्यादा बढ़िया होता है जब आप मिट्टी में करें। जो मिट्टी होती है ना, डायरेक्ट मिट्टी, आप उस पर बैठिए। आपके घर के पास सबके पास पार्क होता है, पेड़ होते हैं, उसके नीचे की जगह होती है। पाँच मिनट दस मिनट भी कर लेंगे ना, आपको मज़ा आ जाएगा। फिर आप घर आके अपनी रेकी कर लीजिए। आप ऐसा कर सकते हैं। आप थोड़ी देर ऐसे ही बैठ जाइए, यूं ही मेडिटेट नहीं कीजिए। और आपको लग रहा है कि नहीं मैं ऐसे नहीं बैठ सकता हूँ कि मैं भाई रोड में आप बैठे हैं, आप नहीं बैठ सकते हैं इस तरीके से कि मैं ऐसे बैठूँ, तो आप आराम से बैठिए, आँख खोल के आप एज्यूम कर सकते हैं। अपने थर्ड आई से आपने ऊपर सिंबल डाले, आप अपने आप एज्यूम कर सकते हैं कि मेरी एनर्जीज जुड़ रही हैं, ग्राउंडेड हो रही है, और बाद में मेरी जितनी नेगेटिविटी है वो मैंने डाल दी अर्थ के अंदर। ये भी आप कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा बढ़िया वही होता है, किसी पेड़ के पास आराम से मिट्टी में नीचे बैठे, वो सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि एकदम वो खींचते हैं आपकी ऊर्जाओं को। मिट्टी जो है फटाफट उसके अंदर इतने सारे खनिज हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, वो सब आपकी ऊर्जाओं को एकदम ही ले लेती है जो नकारात्मकता होती है, और आपके अंदर बहुत सारी सकारात्मकता, बहुत सारी चीज़ें जो आप महसूस भी नहीं कर पा रहे थे वो भी आपके अंदर आ जाएंगी। मेडिटेशन अगर ऐसे पेड़ के नीचे की जाए, मिट्टी में की जाए, बहुत ज़्यादा बढ़िया रहती है। बहुत, ये तो हम घर में होते हैं तो हम सोचते हैं कि हम अपनी एनर्जीज़ को स्टोर करें। अगर आप कुछ-कुछ दिनों बाद वो मेडिटेशन भी रेगुलर करें तो फिर आप देखिए कि आपका ऊर्जा का स्तर क्या होने वाला है, क्योंकि आप नेगेटिविटी को तो निकालते जा रहे हैं और फिर आप अंदर फटाफट घर आके अपनी प्रॉपर अपनी हीलिंग करके अपनी ऊर्जाओं को कितना बढ़ाते जा रहे हैं। तो ये देखिए, reiki healing में आप जितनी चीज़ें नई सीखती जाएंगे ना, उनको आप अपने जीवन में लेके जाइए, प्रयोग कीजिए, आपका ऊर्जा का स्तर बढ़ेगा। पेड़ के नीचे वैसे भी बैठने से आपके ऑरे में बहुत ज़्यादा सकारात्मकता आएगी। ध्यान रखिए कि आप जब भी बैठ रहे हैं तो आप अपने आसपास की चीज़ों को, माहौल को, सारी चीज़ को चेक कीजिए। बहुत ज़्यादा हर चीज़ ज़रूरी होती है जब आप ऊर्जाओं से जुड़ रहे होते हैं, क्योंकि हर जगह की ऊर्जा, हर चीज़ की ऊर्जा हमारे ऊपर काम करने वाली होती है। ऐसे ही मैं बहुत सारी चीज़ें आपके लिए लेकर के आती रहूँगी, रेकी से जुड़ी हुई, ज्योतिष से जुड़ी हुई, वास्तु से, आपके अंक आपके ऑरे से जुड़ी हुई, अंकशास्त्र से जुड़ी हुई। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये सारी चीज़ें तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और कमेंट्स भी दीजिए कि आपको क्या चीज़ें और जाननी है रेकी के बारे में। बहुत सारी रेकी की नई जानकारी बहुत ही सरल भाषा में लेकर के आती रहूँगी। तब तक आप अपना सम्मान कीजिए, अपनों का सम्मान कीजिए। मैं Ramaa Joshi, नमस्कार।